जहीं दोस्तों, तो कैसे चल रही आप लोग की त्यारी? मैं मुकेस्कमा नोटबुक स्टेडी में आप सभी का स्वाद करता हूँ तो आज हम लोग का Day 2 है I hope Day 1 का आप लोग हूंबर पूरा अच्छा से कर लिये होंगे ठीक है? Master साब आप लोगो दिये थे ना? थोड़ा दिर में आप लोग इंतिजार करना होगा तो आज जो है Second Day है हो सकता है बहुत लोग का कुछ छुट गया होगा बहुत लोग नए हैं नहीं पता चला होगा बाद में वीडियो देखे होंगे तो माल लिजे आप लोग आज छुट गया है कुसी का तो आप लोग आज Day 2 से कीजेगा बात में उसको आप Last में खतम कीजेगा Day 2 से Start कीजेगा Last में खतम कर लिजेगा और दूसरी बात यह है कि एक दो लोग पूछ रहे थे कि सर मेरे पास ये Book है आप Page Number दे देजेए अगर Lucian है तो अच्छी है बहुत अच्छी बात है Crown है, Crown से पड़िए खटना चकर है जो भी Book है तो चलिए, बिना किसी देरी के सुरू करते है Day 2 का जो आपका Topic है उसको हमनों कभर करेंगा और उसके बाद 30 Question का Set जो आप लोग को 6 Topic दिया एकदम उसी से चुन-चुन के में लेके लेके आया हूँ ठीक है और 30 में आप लोग को अच्छा मार्स लेके आना है तो मेरे साथ बने रहेगा पूरा वीडियो देखेगा समझ में अच्छा से आजाएगा ठीक है तो Day 2 का जो आज का Topic है History से सबसे पहले देखे एक Heart लेंगे एक EG लेंगे तब जाके Balance होगा आप लोग का आराम से जो है Cover हो जाएगा तो पहले History History में क्या करेंगे महाजन पत का उदय और जैंधरम ये दो आप लोग को पढ़ना है महाजन पत छोटा है इसलिए और जैंधरम से आपको पढ़ लेना है महाजन पत में जैसे की छटी सताब्दी इसापूर में सिक्थ बीसी में महाजन पत का छोटे-छोटे राजजी मिलके जन मिलके महाजन हो जाते तो महाजन पत का उदय होता है और इसको अगर पढ़ना है न हम यहाँ पत दिखा दे रहें आपको यह ट्रिक, लूशन ट्रिक मेरे द्वारा पढ़ाये गया है बहुत ही बढ़िया तरीका से पढ़ाया है आप लूशन को पढ़ेंगे याद करेंगे न अंगे की राध्धानी यह याद होगा ठीक है लेकिन अगर हम बोल दे चीदी का राध्धानी क्या था असमक क्या था तो आप फ्रोड़ा कन्फ्यूजन हो जाईएगा तो इसको हम ट्रिक से बताएं और बहुत ही लाजवाब ट्रिक से बताएं सतर किलास में लुषेट हम कंप्लीट किया है आपको बताएं भी है तो आप लोगों अगर नहीं देखे तो जा कि देखे तो महाजन पदूद है अगर आप लोगों को याद है तो बहुत बढ़ी है नहीं याद है तो आपको पुरा अच्ह से जानना है टीवनी का उनके पिताजी कों थे कब जन हुआ था जन हुआ था मताजी को थी उनकी एक बेटिखे प्रिदस्नीन की बेटी का नाम था तुरिसला माता थी ठीक है चिटक की बहन थी तो यह सारा कुछ आप अच्छा से देख लिए महाविर से यहां से कुश्चेन आता है निश्चा जाएंगे अब लोग ब्रह्मांट जोग्रॉफिक अगर आपने चाप्टर ले तो फस्ट क्या सर दे दिये हैं यहां से कुश्चेन कुछ कुछ पूस दिया जाता है ठीक है सौर मंडल से सबसे ज़्यादा पूचा जाता है ब्रह्मांट ब्रह्मांट में बैसिकली आपको बीग बैंक ठीरी करना है ठीक है निहारिका क्या होता है ठीक है निहारिका क्या है ठीक है न अनुसुची, अनुसुची को आप अच्छा से याद केज़ेगा, अनुसुची क्या है, मतलब एक समिधान का बहुत चीज़ को एक टेबल फॉर्म में बना दिया है, एक टेबल के रूप में, ठीक है, हमनों भी इंडेक्स बनाते हैं, हाना, कि किस चाप्टर का कितना नंबर पेज है, तो उसी तरह एक टेबल फॉर्म में अनुसुची को कर दिया गया है, ठीक है, तो इसमें कुल 12 अनुसुची है, जब समिधान बन रहा था, 26 जनुवरी उनुसुचास को जब समिधान अंगिकरित हुआ था, तो उस समय तक 8 अनुसुची थे, तो इसलिए कोशन प पॉल्टी के क्लास में हम बहुत बढ़या से ट्रिक से भी बताया है, ठीक है, तो वहाँ आप देख सकते हैं अनुसुची, आपको याद करना है, आठ पहले याद कर लिजेगा, फिर चार को संसोधन के द्वारा जोड़ दे गया, कि समिधान संसोधन के द्वारा कब जोड यह सबसे बड़ा मिलेगा आपको, फिजिक्स, फिजिक्स में हम जानके आपका गती लेके नहीं आएं, ठीक है, आपका युनिट के बाद गती था, तो गती लेके नहीं आएं, फिर क्या होगा न, बहुत बढ़ा चाप्टर मिल जाएगा, तो फिर नहीं कभर हो पाए Гटा काल थे न को थना ठीके नियान sì सिफ़सी पॉइलोजी में आज जो पढ़ेंगे मीजिए का विज्ञान ध्यान ये बाईलू जी का जो कोशिका विज्ञान है ठीक है जो हम लोग सेल हम लोग पढ़ेंगे तो सेल का हम सिर्फ पार्ट वन थोड़ा सा ज्यादा है दो तीन पेज गया है तो हम इसको दो पार्ट में पढ़ लेंगे ठीक है सेल को हमनों दो पार्ट में पढ़ेंगे, पार्ट वन में क्या पढ़ना है कि कोसिका क्या होती है, ठीक है, सेल क्या होता है, कोसिका कितने परकार का होता है, ठीक है, कोसिका में परकार का होता है, मतलब कोसिका के कौन-कौन से भाग होते है, सेल का, चैसे कि कोसिका का हो गया ठीक है, mytrocondiya, kosika bhikti, centrosome, बहुत सार पाट है, तो उन पाटों का क्या क्या काम है, ठीक है, यहां से question पूछा जाता है, अक्सर पूछा जाता है, centrosome का क्या काम है, kosika bhikti, cell wall का क्या काम है, माइट्रो कौंडिया क्या काम इससे तरह बहुत कुछ है तो आप उसका पढ़ लिजेगा उसके साथ इसके जितने भी पॉइंट है पूरा पढ़ लिजेगा नहीं पढ़ ना है क्या कोछिका विभाजन ये आप देख सकते हैं कोशिका विभाजन, यह दिख रहा होगा, कोशिका विभाजन, यह नहीं पढ़ना है, बस यहीं तक पढ़ना है, ठीक है, कहां तक पढ़ना है, तो पादप योम जन्तु कोशिका में क्या अंतर होता है, बस यहीं तक पढ़ना है, ठीक है, कोशिका विभाजन को कल के दिन, ड इसको आप एकदम अच्छा से यूटूब से कर लिजेगा जो भी नए स्टुडेंट है जो पढ़े है तो ठीक है और जो नए है उसको कुछ नहीं समझ में आएगा अगर बाइलोजी से आप नहीं है ठीक है ना आठ्स के हैं तो आप इसको यूटूब से करके तप देखेगा डाइरेट जाएगा पढ़ने एकदम नहीं समझ में आएगा गारेंटी बोल रहें पहली बार है तो आप इसको यूटूब से देख लिजे मैंने बताया है दू थीन सिप्रा में से पढ़ लिजेगा बहुत बढ़ियां पढ़ाती है काजल में भी अच्छी है ठीक है वाइ तो आठ नंबर में साथ नंबर टॉपिक्स में होगा ठीक है सेबन देख लिजेगा में भी उपर नीचे हो सकता है तो प्रमुख देशों का राष्टे चिन जादा निए इतना बड़ा बॉक्स है अलगभग 12 देशों का प्रमुख है तो आप वहां से उस देश का तो आपको day two का homework मिल चुका है चलिए अब आप लोग मुझे comment करके बताईएगा जो test था 30 question का अब हम लोग test लेते हैं ठीक है मैं 30 question का test लेता हूँ आप लोग मुझे comment किजेगा एकदब जरूर comment किजेगा अगर हम मेहनत कर रहे हैं तो आपको भी मेरे साथ मेहनत करना है इ answer दीजेगा इस हिसाब से ठीक है तो चलिए उसमें कुझे comment किजेगा कि 30 में आप लोग का कितना सही हुआ है ठीक है तो आईए मिलते हैं हम लोग question सीरीज में तो आयो friend अब हम लोग day 1 का जो आपनों का homework series दिया गया था उसमें 30 question में पूछोंगा और इसमें 30 question में आप लोग को कम से कम आपको 24 लाना है ठीक है 80 परसंट लाना है तब जाके समझेंगे कि हाँ आपका जो है त्यारी बढ़ियां से जितना मैं आपको homework दिया हूं तो आपका जो है आप उस homework को करके आए चले बिने किसी तरीकर सुरू करते हैं तो पहला जो question है day 1 का आपका 6 topic में वह politics है कि प्रस् C Australia D Britain आप मैच कर लिजेगा मैं दो सेकेंड टाइम दे दूगा प्रस्तावना की भासा किस देश से लिए गई है तो यह आपका Australia से लिए गया है तो बता दे कि प्रस्तावना जो है जैसे हम भारत के लोग जो है वह जो आप प्रस्तावना के दो देख रहे भासा वह कहां से वह आश्टेलिया के ही समिधान से लिया गया है नेश्ट कोस्चन क्यों और आते हैं अब हम लोग सेकेंड है रॉबर्ट ब्रूस फूट ने पूरा पसान काल की ओजारों की खोज कब की थी आपके पास ओप्सन है 1863, 1856, 1886 या 1887 दो सेकेंड का टाइम दे रहा हूँ तो इ पूरस फूरा किया गया था ठट नमबर में आते हैं तिन नमबर वैज्यानिक अधार पर भारत की जनसंख्या का प्रथम बार किसने विभेदी करन किया है बुक से लिया गया या कोस्चन है रॉबर्ट पूरस फूर्ट बी कनिंगम के दवारा सी रिजले के दवारा या डी मार्सल जी के दवारा किनों ने भारत की जनसंख्या का विञ्यानिक अधार पर विभेदी करन किया है तो इसका सही अंसर आपनों मुझे कमेंट में बताईएगा कितना आपनों का स्कूरारा बताईगा तो इसका सही अंसर तीन का C हो जाएगा नेश्ट आते हैं सौर मंडल से बाहर बिल्कुल एक जैसा दिखने वाला जुड़वा पिंडो का समूँ कौन सा है जुड़वा पिंडो का समूँ है ठीक है कौन सा है आपको ध्यान देना है छलिए एंसर दिजे सौर मंडल से बाहर की बात हो रही है बुक में दिया गया था ध्यां से पढ़े होंगे तो इसका सही अंसर होगा चार का भी प्ले नेमस ध्यान रखेगा प्ले नेमस फोबोस क्या है फोबोस जो है आपका फोबोस और डिपोस मंगल गरा का ये आपका उपकरा है ओलम्पिया जो है आपका ये ओलम्पिया भी जो ह आपका सौर मंडल का सबसे बड़ा परवत है, जब कि चोरोन जो है, बोनागरा है, ठीक है, निश्टा आते हैं पांच नमबर में सूर का व्यास कितना है, सूर का सन का डाइमेटर कितना है, ए, 12,92,000 किलोमेटर जोल लिजेगा, बी, 13,92,000 किलोमेटर, फी, आपका 14,92,000 किलोमेटर, या डी, 11,92,000 किलोमेटर, सूर का व्यास, तो बी, इसका सही एंसर हो जाएगा, आप लोगा, पाॉस करके, इसको आप एंसर दीजेगा, ठीक है, कोश्चन मैं जब बोल दूँ, पाॉस कर दे, फिर समझ के दीजेगा, चले, नेश्ट है, 6, मूल मातरों को की संक्या कितनी है, फिजिक से है, मैंने बताया था, मातरक है, कितने मूल मातरक है, 7, 5, 8, या 9, एंसर दीजेगा, तो 6 का जो सही एंसर होगा, वह आपका, 7 हो जा आवर्ती या जोती तिर्विता, जो साथ मूल मातरक है, इसमें से कोन सामिल नहीं है, तो 7 का सही एंसर होजागा, आप आउस करके, इसका सोच के एंसर दीजेगा, तो 7 का आवर्ती जो है, मूल मातरक नहीं है, यह डिराइव यूनिट से वेदपन मातरक है, ठीक है, फ्रें बारत और चिन का है जर्मनी और फ्रांस का है चलिए आठ का अंसर जो होगा सही अंसर हो जाएगा आपका जर्मनी और फ्रांस का जो अंतराष्टे सिमा रेखा दोनों देशों की जो अलग बाटता है वह है मैगनी नौट रेखा ध्यान रखेगा जर्मनी और फ्रांस हो जाए अधार क्या था? A. सिकार B. क्रिसी C. पसुपालन या D. उद्योग चलिए, एंसर दिजेगा पूर पासान काल में जीव का कैसे वो लोग चलाते थे? सिकार करके चलाते थे क्रिसी, पसुपालन तो सही एंसर 9 का जो होगा वो आपका सिकार हो जाएगा पूर पसानी यह एकदम पहले का एकदम मानो जब एकदम सुरुवात का काल है तो लोग सिकार करते थे जंगली जीव जन्तु को मार के खालेते थे हना पत्थर का ओजार बना के निश्ट आ जाते हैं 10 भीम बेटका की गुफा क्यों परसित है A. सैल चितर B. मानो की खोपड़ी मिला है C. मिर्दिबान यानि पोटरी मिला है D. चावल का दाना मिला है चलिए तो इसका सही एंसर हो जाएगा 10 का जो होगा वह सैल चितर होगा 10 का क्या होगा चावल का पत्थर चाटान चाटान के उपर में चितर बनाये गया है ठीक है? तो इसे ध्यान रखिएगा 11 मौलिक करता होगा किस देश से लिया गया है? पॉलिटी का कोश्चन है मौलिक करता हुए जो हमारा फंडामेंटल डूटी है हम लोग इंडियन का, हम भारतियों का, आप इस्टुडेंट का मेरा मैसवर होने के नादे, मेरा डूटी क्या है? ये किस देश से लिया गया? अमेरिका से, रूस से, प्रिटेन से या फ्रांस से? चलिए, एंसर तो इसका सही एंसर होगा मौली करता होगा, वह रूस से लिया गया है ठीक है? जब हम पॉलेटी पढ़ा रहते हैं ट्रिक दे दिये थे अब जैसे हम आपको 6 टॉपिक दे रहे हैं आप 6 टॉपिक अच्छा से अगर कभर करके नहीं आईएगा और सही एंसर नहीं दिजेगा किस गराप इस्तित है? प्रिथ्वी पे? मंगल पे? सुक्र पे या सनी पे? चलिए एंसर दे इसका तो 12 का जो सही एंसर हो जाएगा वह आपका मंगल गराप हो जाएगा ठीक है ओलिपिस मैसी जो है तो वह सौर मंडल का सबसे बड़ा जौला मुखी जो है या सौर मंडल का सबसे बड़ा जौला मुखी इसके साथ साथ सौर मंडल का सबसे बड़ा परवत भी जो है वह मंगल ही गराप पे है ध्यान रखिएगा आईए नेश्ठ है 13 निमलिकित में से किसे जुवास्मगरा भी कहा जाता है सौर मंडल चाप्टर से एक और कुश्चन आ गिया है जुवास्मगरा किसे कहते हैं? एंसर देंगे आप लोग पृत्वी सुक्र मंगल या इनमे से कोई नहीं जुवास्मगरा तो पृत्वी को तो निला गरा कहते है सुक्र को जो कहते हैं हम लोग क्या बोलते हैं? पृत्वी की भगनी कहते हैं सांच का तारा, भोर का तारा मंगल को हम लोग बोलते हैं मंगल को लाल गरा कहते हैं तो इनमे से कोई नहीं होगा तो जुवास्मगरा जो है न वह चंदमामा को कहते हैं जिवास में ध्यान रखेगा चंदरमा को जिवासमगरा कहते हैं नेश्ट आते हैं सब कुछ दिया हुआ है लूशन में प्रिथवी और चंदरमा प्रिथवी और मून के बीच का और सतम एबरेज डिस्टेंस कितना है ठीक है आपको बताना है ए तिन लाग तीस हजा दो सो पै 65 किलो मीटर नेश्ट आते हैं पंदरा मैक मोहन रेखा किन दो दोईसो की अंतराश्टिय सीमा रेखा है बताना है कि कौन से दो दोईस के बीच में वो रेखा को खिच दिया गया मैक मोहन नाम का ठीक है तो सही अंसर भारत पाकिस्तान पाकिस्तान अफगानिस्तान भारत औ और बंगलादेश तो 15 का आपका सही एंसर हो जाएगा C भारत और चिल का बीच में जो रेखा है ना बौर्डरी ते करता है उसको मेक मोहन रेखा कहते है जबकि भारत पाकिस्तान का रेट किलिप पाकिस्तान अपगानिस्तान का डुरन और भारत बंगलादेश का आप लोग म मिला था सोना मिला था या चांदी मिला था एंसर देंगे तो सोला का जो सही एंसर है मनुस सबसे पहले जो है ना लोहा नहीं होगा इसका बी तामबा सबसे पहले हो जा था मनुस उसके आपसान कालिंग आप लोग जो पढ़ रहे होंगे पसान काल में तो तामबा ठीक है ल बहुत बात में 1400 BC के आसपस हुआ था चलिए नेश्ट आते हैं समवर्ती सूची का प्रधान किस देश से लिया गया है सत्रा A. France, B. Britain, C. Russia, D. D. option चुट गया है चलिए D में मैं एक option दे देता हूँ Australia, दो बार हो गया, चलिए, समवर्ती सूची, समवर्ती सूची का प्रधान किस देश से लिया गया है तो 17 का D होगा, ठीक है, इसको मैं इरेज कर देता हूँ 17 का D, Australia से समवर्ती सूची लिया गया है, समवर्ती सूची मतलब जिस पर केंदर सरकार और राज सरकार दोनों कानून बना सकता है तिल सूची है, पॉलिटिक के क्लास में पढ़ाया हूँ, ठीक है 18, आधुनिक वर्गी करन का पिता किसे कहा जाता है अरुस्तु को, B, कार लिनियस को, C, बुस्टनर को, D, मैंधिलिफ को, आधुनिक वर्गी करन, फादर ओफ, मौडन टैक्सोनोमी, चलिए, बताईए, 18 का तो सही अंसर होगा, आपका कार लिनियस को ही, आधुनिक वर्गी करन का पिता कहा जाता फादर ओफ, मौडन टैक्सोनोमी, ठीक है, अरुस्तु को नहीं कहा जाता, फादर ओफ, जुलोजी, अरुस्तु को कहा जाता है जबकि मेंडलेफ, मतर के पोधे में, आनवन सिक से समन्दित है नेश्ट है, 19, यूगलीना जिवधारियों के किस जगत में पाया जाता है, यूगलीना मैं बताया था कि 5 आपको जगत पढ़ना है, ठीक है, ए, मोनेरा में, बी प्रोटिष्टा में, सी कवक में, या डी पादक में, यूगलीना कहा पाया जाता, मोनेरा, प्रोटिष्टा, कवक, तो 19 का बी प्रोटिष्टा जो है इसका सही अंसर हो जागा जबकि Monera में जेनरली बैक्टरिया पाया जाता है नेश्टा थे हैं 20 धान का वेग्यानिक नाम क्या है ए और्जिया सेटिवा बी पिश्यम सेटिवियम सी बॉस इंडिकस डी राना ट्रिग्रिना चलिए 20 का अंसर दे पाउस कर लिजगा तो 20 का जो सही अंसर है वह आपका ओर्जिया सेटिवियम होगा धान का वेग्यानिक नाम जबकि पिश्यम सेटिवियम जो है मठर का है बॉस इंडिकस आई थिंग गाय का है और राना ट्रिग्रिना मैढग का है ठीक है तो सही अंसर 20 का A निश्टा आते हैं रेखा किन दो देश को जोड़ती है फिर सीमा रेखा आगिया आपका विविद से question तो इसका सही answer जो हो जाएगा 22 का 49 अब सूचिए 0 से हम चल रहे हैं विस्वत रेखा 0 से अक्षान से रेखा की तरफ तो एक 49 एकदम उपर में वो गया तो उपर में क्या है? उपर में आप अगर वर्ल्ड में आप देखते हैं तो कनाड़ा है कनाड़ा का नीचे USA है तो USA और कनाड़ा के बीच में हो जागा तो 22 का A सही answer हो जाएगा ठीक है? 49 वी समना अनतर आजम टॉक पे निश्टा आ जाते हैं 23 इन में से कौन बॉना गरह नहीं है? बॉना गरह ठीक है? आपको एंसर देना है A सेरस, B प्लोटो, C प्रॉक्सिमा सेंचूरी या D चेरोन कौन इसमें से बॉना? तीन बॉना गरह है और एक नहीं है तो सेरस, प्लेटो और चेरोन ये तीनों बॉना गरह है तो सही अंसर 23 का सी होगा प्रॉक्सिमा सेंचूरी ये क्या है? ये सबसे चमकीला तारा है ठीक है? प्रित्वी के सबसे निकट चमकीला तारा कौन है? प्रॉक्सिमा सेंचूरी जब कि सेरस क्या है? बॉना गरह है प्लोटो क्या है? बॉना गरह है इतना क्लियर हो गया होगा, कमेंट कीजेगा जरूर कितना है, तभी मुझे भी अच्छा लगेगी, हाँ चलिए, मेरा पढ़ाया हूँ, आपको समझ में आ रहा है, चलिए, कोई बात नहीं, छुद्र ग्रह किन्दो ग्रह के बीच पाया जाता है, 24 का एंसर देंगे, छुद् कर लेंगे, तो चुद्र को आप क्या कीजे न, सुरी, चुद्र करा जो है, थोड़ा सा इसमें, चुद्र का एंसर गलत है, तो चुद्र का जो होगा, मंगल और ब्रस्पत, फ्रेंड, मंगल, ए में आप कर लिजेगा, इसको हटाइए, ए में, तो एक एंसर इसका जो हो जाएगा, छुद्र का जो पाया जाता है, वह आपका मंगल और ब्रस्पती के बीच में पाया जाता है, कैसे याद करेंगे, छुद्र को आप हमेसा बुद्ध पढ़िए, छु शुद्र, मंगल और ब्रस्पती के बीच में, 24 का यह हो जागा, चलिए, नेश्च है, जोती तिर्विता का संकेत कौन सा है, ठीक है, कैसे लिखते है, जोती तिर्विता को, ए, COD में, CD में, CC, CE में या, CAN, जोती तिर्विता का मातर, कैंडिला होता है, तो, कैंडिला चो हो 26, एक परकास वर्स कितना होता है, 26 का अंसर देंगे आप लोग, एक परकास इसको वर्स है, 9.5, 4, 6, 10 to power 15 मीटर, 10 के पावर में 12 मीटर, 10 के पावर में 10 मीटर, या 10 के पावर में 16 मीटर, 26 का सही अंसर हो जाएगा, आपका 10 के पावर में 15 मीटर हो जाएगा, एक परकास वर्स मीटर, जबकि अगर किलो मीटर में 10 के पावर में 12 मीटर हो जाएगा, छलिए ने-श्ठ आते हैं, 27 इनाम गाउं किस संस्कृति का है या किस संस्कृति से संबंदित है इनाम गाउं सिंदु से वेता से है क्या सोचिएगा इन सिंदु से वेता भी वैदिक से वेता है ताम परसान है या उप्यूक में से कोई भी नहीं है फालतू में सर दे दिये चलिए तो सही अंसर हो जाएगा 27 का इनाम गाउ जो है ना वह ताम परसान ताम यानि ताम परसान संस्कृति जब आप पढ़ रहे होंगी अभी ठीक है प्रागित है सिकाल तो उसमें ताम परसान यानि तामबा का जो जहां से मिला है और जारवेगेरा तो ये नाम गाउ उसी से संबन देते है ठीक है इसको ध्यान रखेगा जारवेगे संस्कृति वेगेरा आसपा समुई से निश्टा आते हैं 28 मानो द्वारा सौर पथम परियुक्त अनाज क्या था देखिए कन्सूजन हो गए या आप लोगो मानो द्वारा सौर पथम परियुक्त अनाज गेहू था जो था चावल था या मक्का था तो देखिए सही अंसर इसका बुक में जो लिखा हुआ है चावल बुक में लिखा हुआ है चावल लुशन के बुक में कि क्रिसी के लिए यूज होने वाला पहला पसल जो है जबकि मानो द्वारा परियुक्त अनाज जो है वा चावल है लेकिन इसका सही अंसर आप लोग जो मारियेगा क्योंकि जितना भी कोस्टियन अभी तक आया है एक्जाम में वहाँ सब में जो माना गया है लूशेंट में चावल दिया गया है कि क्रिसी के लिए जो है और मानो द्वारा पर्थम अनाज जो है वा चावल है लेकिन चावल आयोग जो है इसको जो मानता है तो मानो द्वारा पर्थम अनाज जो था जो और गेहुं दोनु साथ में दे दिया जाएगा तो उसको भी मारियेगा इसके स जो है शॉरी जो मिलता है कुछ ईसा अधिक्त है कमेंट किजेगा एक मौलीक अधिकर किस तेस के समेधान से लिया लिया 39 योसे से लिया गिया बॡ्रेल से लिया ग Rashid यो जर्मनी अब जब अधिकार का बात होता है तो सोचिए लिजे कौन पावर्फूल है सबसे पावर्फूल देश में कौन कंट्री है अधिकार पूरा देश पूरा मतलब वर्ल्ड में मेरा अधिकार रहेगा कौन है अभी USA है तो मॉली का अधिकार USA से लिया गया है fundamental rights ठीक है आधिकार अधियान मैं क्या हरा हूं तो माइकोलोजी तो अब आपना काम है कि कितना आया है if the पता चलना चाहिए न कि मेरे स्टुडेंट कितने नंबर ला रहे हैं ठीक है तो आप लोग सकेंड डे का जो टॉपिक दिया गया उसको बढ़िया से किजिए और कितना आया है तीस में एक दम इमंदारी पुरुवक मुझे एंसर दीजेगा ठीक है कहां नहीं समझ में आ रहा है क्या नहीं हो रहा उसको अगर कुछ सुधार ना होगा तो उसको भी करेंगे तो मिलते हैं हमनों फिर कल नेश्ट वीडियो में थैंक यू जहिन